मान पटेल जैसे मान तम किलाडी होगे अंगत जैसे इनामपुरी एक्ष्पेस के सामने आज सूरज पाटील भिंगारी सूरज पाटील वाग्यू लिवाडा के किलाडी है उग तरफ आप देख सकते एक कुनाल नाईक एक ताकत और बलेबाज है जिनकी ग्रामीन टीम इस आत्रा में चॉसर बनाई थी और अपने टीम को चारी ओवर में जीत दिलाई थी रंती मोर में मेरे काल से अंगत के किलापिया ठाकिंग बलेबाजी की थी लेकिन आच चलिए दोनों किलाडी एक ही टीम में मौझूद है तो चलिए यहाँ पर आरंबिक जोड़ी सूरश पाठील और कुनाल नाइक भिंगारी और गेंद बाजी की कमान समालने के लिए नेरी दुनरी विबाग से एक लोथा किलाडी है जिसने अपनी छबी पूरे टेनिस रिकेट वो रबर बाल प्रिकेट विश्व में बनाई वो है बिल्कुल यहाँ पर प्रसन्ना प्रभाकर पाठील ट्रिपल पी केनबाजी करेंगे शुरुबात और सामने होंगे सूरश पाठील मैन इन फॉर्म वाग्यू लिवाड़ा टीम का यह किलाडी आश्तालु का आफ में खेल रहा है विकेट की पर आप देख सकते है कि रन पाबार को बहुत दूर खड़े संसे जानते कि रफ्तार वाली गेंबाजों कि सामने अबर विकेट केपिंग गरना है दूर र चाहते दे लेकिन कोई बले का फिर सेला संपर गवानाई पहले गेंवाइड थी दूसरी गेंगें के उपर दिखाया आस्मान मिडविकेट को क्लियर करती वी सूरज का बला माशाला बिगेट छेरन गेंब कुल सीमा पार जाती वी छेरनों के लिए सूरज ने अपना खाता खोला और टीम की रंसंग्या यहां पर बनती वी बिल्कुल साथ रन बगर विकेट को यह नुक्सान पर तो बिल्कुल आज वोड़पन वाल टीम के बल्यवाज लगातार नौ बार विफल हो चुके खाता नहीं खोल पाए यानि कि अट्टा यापा यापा हमारे अतुल शेट का जनम दिन है अतुल शेट आपको जनम दिन की हार्दिक हार्दिफ शुब काम नाए गिन बास तयार सूरज के लिए यॉर्कर का प्रयास किया था ठीकाने पर नहीं गिरी गेन बहुत दूर है लेक्स्टम से अंपायर का वाइट बॉल का करार एक रन तो जरूर मिला है बाई के तोर पर वन प्लस वन दो रन मिलेंगे एक वाइट की और एक बाईस की यानिकी दो रनों की पाईगी कि यह कि अधा में है फिल्डर डाउन दे ग्राउंड आकास तारिकर जच करना चाहते लेकिन उनके पाहुंस से दूर गेंद जाती विसीधा सीम आपार कुनान लाइक जिसे छोटा भिंगरी का जाता है भिंगारी टीम का अगर यह भिंगरी खुम जाएगी ना त जित का मैं बाध्शाह हूं यही दिखाते हुए कुनाल नाइक कि स्मयदान की उपर यानिक श्रया 11 को पर टीम के सामने तकड़ी स्टार कास्ट है दोनों भी टीमों में लेकिन आकिर कार इस तकड़ी स्टार कास्ट में जीत कौन से टीम पाईगी वासीम भाईगी पटेल म कोशी बहुत दूर है रूशी वह वेरी वेल प्रेट गुड रॉनिंग विर्ट विकेट इसक लास जबर्दस से क्रिकेट नजाक कर दिखाते वह दोनों भलेबाज और दो रन यहां पर तेजी के साथ चुराए और इसी दो रनों की मदश से खाला की टीम की दंसने क्या बन की समापती पिछली कुछ गेंदे थी अमेरेकां से उन्होंने ओवर दे विकेट से फिकीती लेकिन अब रेफटाम राउंड दे विकेट गेंबाजी कौन मनने की कोशिच कर रहें शायद वो फिल टॉस गेंदे लगा तर गिर रही है बले गेंबास की ये कौन मननना चाहते यारकर का इस्तमाल लेकिन पूर देगरे से स्टैंड एंड डिलेवर सीधे बल्ले से केला लॉंग आफ को पीट करती हुए वीजे के ऊपर से गेंजाती हुए सीमा पार ये महंगा ओबर प्रसन्ना पाटिल का नजार आता हुआ रहा रंसंग क्या बनी है टूटल 23 तेवीस पहला ओबर अभी तक प्रगतिपत पर है लबाव अलिस्तिति नजर आ रही है वाइट बॉल का इशारा अंपार का यहां पर आता हुआ वह वनमाउस का लगातार इशारा देते हुए वाइट की मदद से हाला कि टीम की रंसंग क्या पहुशती हुए चौबीस एक गिन बच के पारी का खात्मा होता हुआ जाते जाते कुना मिलती हुई एक पहली सफल था प्रसन ना को और पहला करारा चटका इस वक्त स्वारान शिलेवन इस सामबे भंगर पड़ा टीम को वरी गुड केमबाक चले क्यों नहों आखरी गेंद के ओपर विकेट तो मिली और जो रनो को रोकना चाहिए था वह आकिरकार अंतिम गेंद पे उपर इस रन मशीन कुनाल को रोकने में काम्याफ हो पाए बहतरी इन गिंद बाजी यहाँ पर देखने को मिली नमुम्किन को मुम्किन बना दे इतने दिलेर हैं हम दुनिया को छुका ना आता है हमें क्योंकि ही शेर हैं यह दिखाया है जरूर कुनाल ने लेकिन आखिरकार विकेट मैदान से उनके बाहर लोड़ती हुई अब सूर और का यह अंती मुकाबला है लगबग 82 रन किंग्स 11 पनविल टीम ने बना आए और जो टीम सबसे जादा रन बनाएगी वो जाएगे सीधा बाई उनके खेमे में लेकिन अभी भी देखेंगे इस मैच में पहले ओवर में 23 रन बने है अभी भी 50 रन अगर बना पाती है आन फिल्डिंक अस्तर उस्पान पढ़े लाकाश तारे कर वी शेप में आप दोनों के लाड़ी देख सकते हैं जो रनों को बचाने के लिए और वी शेप अगर आप यॉर्कर गेंदे इस रबर बाल में करते हैं ना मेरे कहल से छका ही जाएगा ये बाल सिर्फ बल्ले पर आनी गेंदो को पकड़ना लेकिन अच्छी बात है कि शुरुबाती गेंद क्यूपर बीट किया मेरे कहल से सागर बलेबास सूरज को गेंदबास रूशी ने बहतरी नाइन और लेन दो रन मुकंबल होंगे और इन दो रनों की मदद से टीम की रंसंग्या पॉस्टिवी टोटल 26 प्रयास किया था लेकिन अचानक गेंद ने थोड़ा सा उचाल लिया राकाश तारेक और चीरती वी गेंद सीमारे का पार चार रन सूरज के बले से निकला हुआ एक बढ़िया शॉट चार रनों के मदद से टीम की रंसंग्या पॉस्टिए टोटल 30 रन लगातार रन यहां पर नहीं रख पा रहे है राउंड विकेट से यह शॉट थोड़ सा अंदर की दरफ लाने की कोशिश दी इस गेंद को बले का अंदरूनी किनारा लगा है और यहां पर विकेट के पर किरन पवार गेंद को उठाएंगे फिल करेंगे तब तक एक रन लेने का मौका था और एक रनों की मदस्य टीम की रंसंग क्या पहुश्टी भी टोटल 31 रन इस समय एक विकेट के नुकसान पर अच्छा क्रिकेट दोनों टीम एक की बीच में दर्शोग को कि आसे इस मैच को पुरी तरीके से इंज्वाय करते हुए चोग के चक्के विक्टी देखनों को मिलेग इस मैच में शॉट बड़ाये लेकिन हवा में काफी देर तक दो किलाडी गेंद किने के सुमीत और आकाशो वेरी गुड़ कैच एक बार फिल्टिंग पसंद आयो तो जोड़दार तालिया आकाश और सुमीत पारगाव की यह जोड़ी थी रनिंग कैच अंतिंग शनों में आच्छा हुआ क्या आवाज दिया अंगिता सुमीत को यह कॉल नहीं आता आवाज में आती तो यह टकराव आपको बड़ा देखने को मिल सकता था अच्छा हुआ यह टकराव नहीं हुआ क्योंकि इससे पहले हमने बदलापूर की जो केंद्रिय मंत्री ट्रोफी थी खास वहा हुआ रख समय लग रहा था कि जाएंगे लेकिन एक खिलाडी ने कदम साली थे काकडवाल के उन्होंने चलांग लगाई और उसे किस किया मौस उसे दिया पुर्वत तरह से ऑक्सिजन दिया और उसकी जान बचाई मौट मौट किस किया और उसकी जान बचाई जो इससे पहले मेरे कैल से एजाज कुरीशी ने वो बाले टॉपी में शायद किया था एक किलाडी की जान बचाई थी अच्छा हुआ कॉल्प के ओपर ध्यान दीजिए कोई इतना जोकी मारा प्रिस मदी लेकिन फिल्डिंग लाजवाब हुई आकाश्ता रेकर के माधियम से गिन ब टोरे और दो रनों की मदद से टीम की रंसंग्या बंती वी टोटल बात करेंगे यहां पर 33 रन यहां पर हवाई यात्रा करती हुए कापी उची है कापी उची है सुमिट डोंग्रे को बीट करती हुए गें जाती हुए सीमा पार माक्सिममीट सूरज के बले से निकलता हुआ यह टोटल छक्का नंबर है तीसरा और रन्संग्या बनी है टोटल इस छेरानों की मदद से 39 49 रन विकेट लेंगे मार मिलेगी यह दर्शा थे हुए यह दोनों भी बलेवाज यहां पर दो ओबर का खेल भाए समाप और दो ओबर का खेल समाप तोने के बाद रन्संग्या पहुचिए 49 रन इस समय दो विकेट के नुकसान के उपर जो कि मुठाना सीखना है तो सीखो दिलेर से क्योंकि बूरा वक्त भी नजदिक आने से डरता है शेर से अब यहां पर देखेंगे तोड़ा सा बूरा वकत था अच्छाना क्विक्टे दो गीरी थी और पुरी तरीके से यहां पर पारी को संबाल दिया सूरज पाटिल लें कौन सा विकल्ब है अंगत पाटिल को अजमाना चाहेंगे जी हां अंगत के हां तो में गेंद अब जरूर सौपिये क्योंकि दो कदम पीछे क्या लिए अब तो यहां पर पाजी थोड़ी सी पल्टी वी नज़र आ रही है पह लुगे सागर की तैनिस बाल में शॉट शिलेक्शन करना असान होता है रबर में आपको मुमेंटम जादा मिल देन आंए इये मुमेंटम करना भी जरूरी होती है और यहां पर गेंद रफ्तार से आती है साथ जो आपको मुमेंटा में मिलने में थोड़ीशी दिकते हो दिये यहां पर आफस्टम से बाहर है अंपार योगेश पवार सर का इशार आता हुआ इच्छा वाइट बाल कॉल और देखिए वाइट बाल के अगर चर्चा करेंगे ना पहले ओवर में प्रसना ने दो गेंदे पहले ओवर मेंगिस साबित हुई थी उसके बाद बहतरी नंगमब बेगेट मैक्जिमाम च्छक आता हुआ और अंगत पाटिल को ये बढ़िया धमा का लगाते हुए सूरज पाटिल और इसी छे रनों की मदद से टीम करना बढ़ता हुआ स्कोर है सैतालिस रन स्कोर कार की उपर क्या बलेबाद ही चल रही है थोड़ी सी समाधान कुछ बाते करते हुए अंपार से पबार की पावर कोई गलिती नहीं और इसी के साथ अंगत को मिलती भी ये बड़ी सफल था और यहाँ पर ये तीसरा छट का लगता हुआ स्वाराश 11 इसामबे भंगर पड़ा टीम को तो बिलकुल यहाँ पर बलेबाद जी की पारी की विखात्मा एक बार जोड़ा तालिया तो बजाओ सूरज के लिए बढ़िया बलेबाद जी के अपने टीम के लिए कमाल का परपमस रहा और लगबग सूरज ने बनाए अपने टीम के लिए टोटल रंस तीन चकों की मदद से एक चौकों की मदद से शांदर सक्ताइशनों की पारी के लिए और लोटे मिदान से बाहर बलेबाद त्यार होते विए यह शरीर से थोरा सा दूर फेका था इस गेन को छेड़कानी करने का प्रयास भी किया था बले और गेन का संपर कर ठीक से हुआ नहीं और यहां पर वाइट बाल का करार अंपार का था हुआ वह वाइट के मदद से बढ़ता हुआ स्कोर है टोटल यहां पर 48 48 रन स्कोर कार्ड के उपर अंगत पाठी इनामपुरी इस पेस्ट राउंट विकेट से तयार होते हुए क्रॉस पाठर केलने की कोशिश लेकिन चलिए यहां पर एक रन तो जरूर मुकंबल क्या दूसरी के लिए कोशिश कर पाएंगे मना कर दिया वहां पर समादान वास करने एक से ज़्यादा मात्रे कुछ नहीं है चलिए यही राहत के सास होगी टॉप अर्डर के जाडिल दयार ओहोँ कमाल का फ्लीक आंडर रइस पेरो पर डाली इस गेंद को और जाट जवाप जब दिया यहां पर बलेबाद यहां पर एक एस फोर्टी सेवन समाधान के बल्ले से यह छे रनाता हुआ कहते हैं कि सिहां बनो सियासन की चिंता मत करो क्योंकि सियाद चक् 50 complete scorecard के उपर रन संक्या बनती वी 55 रन 55 लॉस ओप 3 बिकेट अंगर तयार होते हैं फिर से एक बार यह एज लगा था बले का अंधरुने किनारा लगा था चलिए अंतिम गेंथी ओवर हुई समाप तहले तीन ओबर का खेल समाप तोने के बाद रन संक्या बनी है टोटल 55 पच उनके दास्ताने में जाए क्योंकि 23 रन बनाने है अगर आपको बाई चाहिए तो किस से गेंद बाजी करवाएंगे आकाश्तारेकर आएंगे या विशा जितेकर खूद आएंगे चलिए एक बल्लक साब नजर आ रहा है कि यहां पर विशा अकाश्तारेकर गेंद बाजी कर जीता है लेकिन देखेंगे यहां पर आकास तारेकर लंबे ऐसे के बाद आप इन बाजी करते हुए देख रहे चलिए आपर पर पेरी गेन आ बिल्कुल कापी अच्छी रही टिपकाने के बाद बिल्कुल नीची रही डॉट बाल की आपके एई रनाता हुआ बाइस यह जो जब तक जीता है बस अपनी शर्टों पर जीता है अब यहां पर समाधान के अपने टीम के लिए और आगे तर्फ ले जाएंगे यह हवा में है किरन पवार गेंद के नीचे कोई गलती नहीं दूसरा कैच किरन पवार के द्वारा और आकास तारेकर को मिलती हुए यह प बड़ी पारी खेल सके लेकिन वो लोटे सस्ते में सूरज ने पारी को जिंदा रखा कुनाल नाइक के बढ़िया शुरुबात रही और पहले शुरुबात ही दो बलेबासों ने सागर कापी दमदार शुरुबात दी थी लेकिन उसके बाद तोड़ा सा प्रेशर रहा विक आश्तारे कहता यार आपना करके बहुत पूल करना चाहते दे लेकिन बल्या और गेन का संपर ठीक नहीं हुआ पुर से एक बार शरीर पर टग राई आकाश अपने फॉल द्रू में जाकर गेन को उठाए एक से ज़्यादा मातर कुछ रही है अब तो साफ है कि कि किंग सिल का बाई लेकर अगले राउन में एक रन की मदद से टीम की रन संग क्या पहुची है टोटल ला फिफ्टी सेवन इस ओवर की अंतिम शेष्ट तीन गेंदे बची हुए अकाश तारे कर वेरी गूट बाॉलिंग क्रेट कम बैक प्रॉम दी श्रेया इलेवन ये टापे का इं संग्या रफ्थार के साथ आगे बढ़ती भी टोटल स्कूर बन चुका है 63 तिरसाट रन स्कूर कार की उपर लोगेंदों में क्या और दो बड़े ही टाप आएंगे ओह ओह लाजबाब श्वाट ये गाप में गिरिये एंट सिगन माइटी दाट स्कूर फ्राइटी अंपार का इशारा हुजिट शिक्स वाड़ ग्रेट बैडिंग पर्फार्मा सेवेंटी अपके 69 उनत्तर रन स्कूर कार की उपर बनता हुआ अंधिम गेंद बचा हुआ है जो रनों की अपेक्षा थी वो अपेक्षा के ओपर पूरी तरीके से हिसाम बे स्वारां शिलेबन मंगर पड़ा टीम बिल्कुल बनी रह चुकिये अंधिम गेंद नीची रहीटा पाखाने के बाद इस वाइट बाल कॉल अंपार का डारेक्षिट करने की कोशिश लोटना पड़ेगा बल्यबास को लेकिन स्ट्राइक मेरे खाल से रकनी चाहिए थी बल्यबास यहां पर संदेश गोंदली को क्योंकि वाइट बॉल है और एक गेंग को दोबारा डालना पड़ेगा सत्तर रन लग चुके स्कोरकार के ओपर अंतीम गेंद फेक नहीं है जहां पर दो गेंदो के पर फिछली दो बड़े च्छा के आए एक वाइड आया तो नेक्स मैच होगा मेरे खाल से अब तो बिल्कुल यह ओबर समाप तो ने के बाद सेकेंड राउंड का पहले मैच किसका होगा हम ज़रूर आपको बताएंगे फुल टाउस बाल ती ऑन साइड में केलावा स्टोक फिल्डर है उस्मान पडल चलांग लागा तेवे बड़िया फिल्डिंग एक रन मुकंबल त्रो अच्छा है कलेक करते वे लेकिन देखना होगा बले बास होंगे आउट एक रन मिलेगा और इसे के साथ पहले पुरवा अच्छा थे का खेल समाप्तोने के बाद स्वरान शिलवन इसामवे बंगर पड़ा टीम ने रन मनाय टोटल ला 72 नापके जगा एकत्तर रन बात्तर रनों क्या वशकता है विशल विजे विजे तो बिल्कुल बायाजी रन सबसे ज़्यादा स्कोर राई चुका है यहाँ पर राकिंग जिलवन पनविल टीम का वो पहुँची है बाई के साथ अगले दौर में यानि कि तीसरे राउंड में तो फ्रेश मैच होगा सेकंड राउंड का पहला मैच मेरे काल से यहाँ उलवे नोट टीम के कप्तान उनसे गुजारिश करते टास के लिए संपर के गरे और गाउदे भी गाउटन टीम के कप्तान भिगेस मैच होगा आपके सामने तीन हजार से अधिक दर्शे के इस मैच का आनंद लेते हुए और सभी विवोर उसका हम तहदिल से स्वागत करना चाहेंगे 24 लाइव इवेंट्स इनके मात दिम से ये टूर्नामेंट कवरेज की जा रही है और देखिए लाजबाब क्लिरिटी आपके सामने पेश होती हुए और जिस तरीके से अगर आप इस चैनल को आपने सब्स्राइबर किया नहीं होगा तो तुरंद जाईए सब्स्राइबर कीजिए और जब भी यहाँ पर पूरे माराष्टा में जो भी उनकी इवेंट्स होगे वो चाहे क्रिकेट हो कोई भी अन्य कारिक्रम हो उनका लिंक यानिक उसका नॉटिफिकेशन आपको ज़रूर पहुचा देंगे तो दरूर इस चैनल को सब्स्राइबर कीजिए तो निची तार पर यहाँ पर पहले इनिंग्स का खेल हुआ है समाप तरन संक्या बनी है टोटल निची तार पर बात करेंगे 21 बात तरनों का बड़ा लक्ष है अब सी दिश्वासकर का एक ओवर रगुका का पर्देशी का एक ओवर विशाल मात्रे मैंट फॉटारी इनका एक ओवर सचीन लाहने भिंगारवाडी इनका एक ओवर ऐसे कही सारे विकल्ब है लेकिन किस विकल्ब का किस समय इंतजार करेंगे तो सेकंड राउन का फॉर्स मैच गावदी वी गावधन टीम की कैप्टन यहाँ पर परिश्टाकूर उरन विबाक कहा फाली कैप्टन जिसे कहा जाता है वो बिल्कुल यहाँ पर रहा चुके है तो उल्वी नोट टीम की कप्तान हम प्रते में श्कुली जिनके बल्ले से अक्सर निकल दिये चको की टोली उनसे भी गुजारिश करते आई है क्या कहेंगे साकर अगले मुखाबले के बारे में सामनातिशे रंगतर होनार कारन्द माइदान आतिशे जबर दसता है चेंडू रबर्भाल स्परता है आणी एका विख्षयक दर्जिदर असे खिलाड़ोत तर सामनातिशे दर्जिदर होनार तो सकल पासना पर पातु सुरेक सामने जले न आता मत्रशिवट पुरिण्द सा बदर्गा शंकाड़ एक तर्धावकार बाहतर दावन तर्गेट अपन पातोई एक बजला स्रिया स्वोर्ट्स कुपर और तैजेशी दूनत करतोई स्वोर्ट्स एंटरपाजेश इसांब भंगरपड़ा असाह संग तर्षेत्रक्षान सदूले लाइस अलब जे पनंदाद माइदन बदे शाले लाहत एका बदला सावले संगाच्छा किरन पवार और चालेंजर परगाव संगाच्छा बाइक मैन उतकुष्ट पनंदाद अका अरच तरीकार शेत्रक्षान सदूल्गा लोगाँल प्रगाण वुटस आठो कर दोनिय्स समक्षान की वैट है कि अनुट्स आड़ प्रतामेश कोले नादे मिस्त्याइन यायस्था लोगर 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 थालिश्वार प्रतामेश कोले अपना सुनध्यस रिक यापन यान साथी समझे कख्षे संपर का साथ लोकर लोकर अथिशे दर्जिदार सपर्दा है जहन में क्रिकर संग अपल आउजित है वेद्वे रबर फॉरल रबल वाल तुला में जा अगाज कि रबवर अकाष्टरिकर से सलविजी दोडिवाइदन अबदे उतरले तर सलविजा गोलंदाच को ने तो पायचाए समाधन वासकर्स सिद्धेश वासकर कुनाल नाइक सुरज पादिल एक जबर दस्ट खिरन दफरनास नरा संग तेवड़ा तक्तिचा जंचे आ मुलिचा अबने संगा उतरलाई अमर पावार एची मुल्गी स्रेया इचान आवने है संगा किल तो यह माइदन आवर अब बिल्कुल सही आश्रेया अमर पावार जो लेधर क्रिकेट में भी उन्होंने मेरे काल से जाकर महाबले-शियोा ऐघर है पर नाचार वड़ा अरनी शूतर लेधर यहां पर रबर वाल में में कापई आचाओ और पमज रहता है तो चलिये मैंच के तरफ चलते시에 यहां पर जीतने के लिए टोटल बहत तरणों का लक्ष है शुरुबात करेंगे पहले ओबर की यहां पर सचिन नाने मैं फ्राप भिंगारवाडी राउंद विकेट से सामने बलेबास है खिरन पबार पहली गेन चलिए पहली गेन के उपर टैप किया यहां पर बिल्कुल फुल्डर दूर से आते हुए डीप में एक रंदो कंप्लीट जो कि मरा रन नहीं लेना चाहते है यह दोनों भी बलेबास थोड़े से नाकुश है इस शॉर्ट सेलेक्शन जे किरन पबार अफसाइट की दरफ गेन थी उसी दिशा में बड़ा शॉट लगने की कोशिश करते थे तो बिल्कुल दयानंद मडवी हमारे गाउदिवी गाउटन टीम के सबसे समर्तक और अच्छे किर्केटर भी जाने जाते है आपका स्वागत है तीन तारीक को बिल्कुल और नो तारीक को गाउठान में दो ट इस एक रनों के मदद से बड़तावा स्कोरे टोटल दो रन फरक नहीं गिरेगा यहाँ पर स्वाराश इलेवन इसामबे भंगरपड़ टीम के कप्तान को कि सिंगल जाए दिक्कत है नहीं है उनके सामने बड़े शॉट्स में रोकना है इन दोनों बलेबासों को लक्ष पर पूरा करेंगे और इसे एक रनों के मदद से बढ़ता हुआ स्कोर आगे की तरफ जाता हुआ यहां पर तीन रन तीन गेंदे तीन सिंगल अब तक यहां पर आते हुए हार की कोट्री में जीत का भी किवाड़ा होगा शेरू में खोला है तो अपनी दार भी जोर सी होग तो यहां पर देखेंगे इस तरीके का अपना बले का फेस कोलेंगे यहां पर आकाश तारेकर टास के लिए प्लीज यहां पर संबर का करें गुजारिश करते हैं कि कप्तान मौजूद है तो लुए नो टीम के कप्तान प्रतमेश कोली आकर टास के लिए दूरां संबर का कर पर जंगल का राजा तो शेर ही कहला था है और यह दहाड उनकी मैदान में आती भी अश्रीडेश सिक्सर बढ़िया ही गेंसीमा पार आती भी छेरनों के लिए नौरन स्कूर कार्ड की उपर जो पहले ओबर में शुरुबात की थी ओम्रा मफ किजेगा स्वारान शीलेवन इस या 11 कोपर टीम के बलेबास होंगो इस बार हाफ टाकर की बॉल कर दिया है जैसे को तैसा जवाब देते हुए जवाबी हमला आकाशतार एकर के बले से बैक तु बैक दो मैक्सिमम हीट तीन गिंदों में तीन सिंगल अगली तीन गिंदों में क्या तीन च्छक्य आएंगे उन में से दो आचुके हैं क्या तीसरा छक्का आप आएगा तीम की रंसंग क्या बनी है टोटल यहां पर पंद्रा रं स्कोर कार्ड के ऊपर सचिन लहाने के ऊपर रहा पर प्रेशर नजर आता हुआ और आकाश तारेकर की यह इनिंग जो है वो निरनायक रहेगी इस मैच म क्योंकि जब भी चेसिंग के लिए टीम उतर दिये आकाश का बल्ला हमेशा मैदान में गिनबाजों के सामने तकलिफे बना दियता है और यहां पर देखिए पहले तीन के दिशांत सुभाव से रहे और यहां पर इन दो गिंदो के ऊपर दो बड़े शॉट लागाते हुए अच्छा को के अट्रिक पूरी कंप्लीट पाएंगे 15 रने स्कूर कार्ट के उपर सचिन के उपर प्रेशर इस अपकमिंग स्टार बिंगर वाड़े टीम का जो गिनबाज है तोड़ा सा प्रेशर में नजर आता हुआ आकाश निगाय का पी ती किये गें के गिनबाज के उ स्रेया 11 कोपर टीम का स्कूर है 16 रन 16 से रिक्वाइड रन रेट से चलेगी फिर भी 64-70 बन सकते है 17-18 चाहिए प्रदी ओवर तो टास बरुच सिक्का उचला जाएगा सेकेंड राउंड की पहली मैच गाउद भी गाउठान विपक्षा उलुवे नोड ये दोनों टीमों क बीच में अस्ती लड़ाई विशाल जीते कर इनके शुबहातों से बिलकुल ये टास मुकंबल किया जाएगा विशाल मैच ये होगा सेकेंड राउंड का विशाल ओवर तीन ओवर सभी मुकाबल है ग्रामिन के भी तीन ओवर की खेले गया है शायद ये भी तीन ओवर का य है टॉस किया जार आइसी का किसके पक्ष में उठलेगा तो यह सुल्वे नोट क्याप्टन वंड़ टॉसान डिसीजन प्रदमेश विट डिसीजन थोड़ा सा इंतिजार करेंगे शाहिद बल्यबाजी करना पसंद करेंगे क्या फिल्डिंग करने पसंद करेंगे अमेरिक से पिछले मुकाबले में फिल्डिंग पसंद कर लिया था टॉस जीतने के बाद चेसिंग करेंगे बहतर रहते तो चलिए रगु काका से अब दूसरे ओगल की शुरुबात करेंगे बहतरीन गिनबाज है सर सचीन रमेश तेंदूल करकुप करने गिनबाजी करने का मौका नेट पैक्टिस में रगु काका को मिला था मुंबई जैसे गिरगव चौपाटी के बगल में जो मैचेस होते हैं वहाँ पर उन्हें कापी कमाल की अच्छे बलेबाजों को रोकने में कामयाब और अभी अभी बदलापूर में खेली गई जो वही ट्रॉफी थी उस ट्रॉ पैड़ का लेक ब्रेक का सुल्थान इस सिक्सर किंग यहने की आकास्ता रेकोर को रोकने में कामया भूपाएगा बिग्स बाटल है पहली गेन के ऊपर आंसमान दिखाया रगू का गागो और गेन को फेक दिया स्क्वेर लेक के ऊपर से बाउंडी लाइन के बाहर हुज ही छे रन और आकास्तारे करके बल्ले से निकला हुआ यह तीसरा मैक्जिममीट छे रन और छे रनों के मदद से रन संक्या पाउश्टी भी टोटल बाविस रन बहतर रनो का लक्ष है अभी भी साट रनो के आपर आवश्टा है इस मुकाबले को जीतने के लिए लेकिन दोनों भी टीमे जीत जान से इस मैदान में लड़ती हुई बास कभी कभू तोरिक के साथ उडान नहीं भरता जानते हैं अगर उची उडान भरनी है तो इस मैदान में कापी मेहनत करनी पड़ेगी अतुल घरत बहतरी इंट्रिकेटर मैच का अनन्द लेते हुए उनका भी हम स्वागत करते हैं इस बार गेंद को अलके हाथ उसे फ्लिकिया उनसाइड में बिट विगेट के खिलाड़ी डियप में आकर उठाएंगे दूसरी की कोशिश वेरी गूड रानिंग बिटिंट विगेट कापी अच्छी देखने को मिली और यहां पर बुरी तरीके से दो रन कंप्लीट करते हुए दो रनों की मदद से वेक्ति गद आकाश तारेकर पहुंचे हैं तीन चकों की मदद से 22 रनों की उपर और टीम की रनसाँ क्या है टोटल 24 24 चौबिस रन स्कोर कार्ड की उपर ओवर दिविकेट से तयार इस बाराबा में है गेन क्या मौका बनेगा लेकिन बहुत दूर जाई है गेन सीमा रेका पार आकाश तारेकर जिस तरीके से इनका बल्ला चल रहा है इससे साब पता लग रहा है कि ये मैच कई ऐसा ना हो कि ये कुछ गेंदे बनते रखते हुए फिनिश कर सके और इसी छे रनों की मदद से बढ़तावा स्कोर है तीस रन 40-42 रनों की लगबग आवश्च रकता है इस मैच को जीतने के लिए हम क्यू डरे किसी से हम तो पैदाशी शेरों की बस्ती में हुए डरना है तो वो लग डरे जिने चोने पैदा करके शेर का नाम दे रखा है ये खिलाडी काफी ताकत वर है कमाल की बल्यबाजी का परपम करता है कि साथ गेंदों में अठाइशनों की ये तूफानी पारी मैदान के अंदर दिखाते हुए बिल्कुल दबाव में है दबाव कब अटाए जाएगा इसी सोच में है इसांबे फंगर पड़ा टीम ये लाइन अच्छी है लेकिन देखेंगे बिल्कुल ठीज थोड़ रोई शर्मा के स्टाइल में क्या कमाल कस्रो के आकश तारेकर के बल्ले से पहले ही जास लियाता रगु काका के इस गेंद को और यहां पर देखिए बढ़िया मैक्सिममीट छे रन और छे रनों की मदद से बढ़ता हुआ स्कोर है टोटल 46 46 रन 36 रन स्कोरकाट के उपर आकाश के रन बने हैं यहां पर 34 16 रन से अपने अर्धिशा तक से दूर है क्या इस श्टंकला में अपना अर्धिशा तक पूरा कर पाएंगे सागर के चेहरे के उपर खुशी का माहूल यह भी हाफ टैकर की बाल थी इस बार मोका बन सकता है कंप्ली टुबा मेरे क्याल से दूसरा और दो ओबर का खेल समाप तोने के बाद 36 रन तो बिल्कुल यहां पर आकाश तारेकर आउट होकर लोटे 34 रन उन्होंने बनाए अपने टीम के लिए शांदर पारी के लिए और बैल लोटे मैदान से बाहर वीजे रबर बॉल में आकाश तारेकर के बाद और एक नाम चुड़ लिजे जिसने इसी मैदान के उपर मेरे कहल से अर्दशत के तूपानी पारी के लिए थी दो अर्दशत के इनके नाम पर है और इस टूनाइमिन में 146 रन विशाल जितेकर के नाम पर है तीन मुकाबले में 36 रन चाहिए आदा शेशन कंप्लीट हो चुका है अब बारा गेंदो में आदा शेशन बनाना है बारा में 6 चके मारेंगे तो मुकाबला जीतेगी श्रेया 11 ना कोपर टीम अगर रोकने में कामें हो पाएंगे कुनाल नाईक तो ये मुकाबला जाएगा विज जित तौर प है तो बिलकुल अच्छे फैसले लेने हैं और अच्छे फैसले हमेशा आपको असरदार सावीद होते हैं अभी मन्यू की एक बात आज भी पसंद है हिम्मत से हरना लेकिन हिम्मत कभी मत हरना क्या ये मैच में दोनों टीमें डमखम के साथ उत्रिये लेकिन क्या इस मैदान क पर बड़े और खिलाड़ी के तौर पर हमेशा जाने जाते हैं लेकिन आज ग्रामीन नहीं बलकि आज तालु का हाफ है अपने टीम के लिए हमेशा प्रतिनी दित्व करते हैं ये खिलाड़ी कौन सा पर्वमस देपाएंगे गिन बासता यार इस बार अच्छा शार्ट यहां पर आंसाइड में फिल्डिंग बढ़िया थी मेरे खाल से क्याच लेना चाहिए था जमादान वासकर को और एक विकेट मैदान से बाहर लाट सकता था लेकिन एफट की दाथ करेंगे जरूर नाकुष होंगे थोड़ी से स अभी भी चीट के बात करेंगे 35 रनों की बिल्कुल यहां पर आवश रखता है 11 गेंदों में यह ओबर हार और जीत का फैसला निर्भर जरूर करेगी अफस्टम से बाहर है अंपार का वाइट बाल का इशारा वाइट के मदद से हाला की टिम के रन संग्या बंधिवी लाइक ओबर डीट से किरन पावर के लिए हो हो कमाल की इंबाज ये बैतरी इन गेंदे लाइन लाजवा पे डारे चेट यह मामला करे भी बन सक्ता है कि रन पावार जो कि मदरा रन नेने के लिए दोड़े काल विशाल का नहीदा लेकिन दोड़े किरन और यहां पर डारे ठीट कमाल की विकेट कीपिंग का परपमस देते हुए अब यहां पर मुश्किले बढ़ी है जरूर लेकिन और एक जलजला मैदान के उपर किरन पवार पवार की पावर हुई यहां पर समाप एक बड़े शॉट में जरूर तकदिल करना चाहिए था लेकिन यहां पर सेफ स्ट्रो केलना पसंद कर लिया था लेकर आउट होकर लॉटे रेनाउट के तौर पर बढ़िया फिल्डिंग आज दो यहां पर बढ़िया फिल्डिंग देखनों को मिली सागर एक थे मुकेश जिन्होंने स्क्वेर लेक मिड़ विकेट की रीजन से बहतरीन हिट किया और य लेकिन क्या उस्मान पटिल को कितनी केंदी मिलीगी विशाल क्या इस मैच में अपना रुख पलट देंगे कुनाल नाइक क्या रोख पाएंगे वले बासों को स्कोर अभी भी रुका हुआ है बत बातर रनों का लक्ष का पीछा करते हुए 38 रन, 34 रनों के अभी भी आवश लेकिन उनके सर के ऊपर से फेग दिया विशाल जीतेगर के बल्ले से एक मैक्सिममी छे रन और इसी छे रनों की मदद से स्कोर बनता हुआ 45, 35 रन स्कूरकार के उपर 35 रन स्कूरकार के उपर, अब मेरे कहल से जीत के लिए 45, 27 रनों के यहाँ पर आवश रक्ता इस मुकाबले को जीतने के लिए 50 रन से, 5 रन से सिर्फ आर्दशय तक से दूर होगी, लेकिन देखेंगे यहाँ पर इस मैच में किस तरीके से कमबैक कर पाएगी 45 रन, 27 रनों के अभी भी आवश रक्ता इस मुकाबले को जीतने के लिए विशाल का छोड़ा हुआ कैच थोड़ी से संकट में डालती हुई यहाँ पर स्वराण शिलेवन इसांबे बंगर पड़ा टीम को गेन सुकी करने के बाद हलकी सी गिली की जाती है ताकि पढ़ने के बाद कापी देश गिर सके यह तौफा था मेरे दोस्त, यह तौफा था, गेन किस लिए गिली की थी सिधा बल्ले पर देने के लिए, या पीच नीचे रखने के लिए, यह तो फुल टास गिरी और फेक दिया सी मारे का पार, पचास कम्प्लीट श्रिया इलेवन को पर टीम के, एक कावन रन स्कोर कार के उपर अब जीदने के लिए, मेरे खाल से रन चाहिए, ट्वेंटीवन अब इभी उस्मान पटे, नौन स्टाइक एंड पर खड़े है विशाल का क्याट चूटा है, उसमें दो चक्के बने है अब यहाँ पर देखेंगे, बच्चिवी गेंदो में, ट्वेंटीवन 21 रनों की बिलकुल आवज चक्ता है, सफर थोड़ा कटीन था लेकिन हिम्मत नहीं हारा, इतना भी भरोसा था कुद पर कि इस बार बाजी जरूर मैं मारूंगा, यह दर्शाते वे विशाल जितेकर सामने वाली टीम को लेकिन अब सुझबूज की बाते बताते वे सिधेश्वास कर, कुनाल के लिगे लिए कि आप हार भी जाओ, तो कोई धिकत नहीं है, लेकिन आप हार माने, यह आपकी फितरत नहीं है यह कुनाल नाईक को दर्शाते वे, यहाँ पर सिधेश्वास कर जबर्दस्त मैच, जबर्दस्त मैच, चारोवर का मैच है, तीसरा ओवर प्रगधी पद पर है, निरनायक मूड पर, दो चके विशाल के बल्ले से निकले है, ही किसरनों की धर करा रहे, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तुझ जराक को हिम्मत तो रख, खौब बद रहे हो, एक रन, एक रनों की मदश से, स्कोर कार्ड की उपर बावन रन लगते हुए, और यहां पर चीतने के लिए अब समीकरन बदलता हुआ, बचिवी गेंदे है साथ, और बीस रनों की बिलकुल आवज शक्ता है, मुकाबला कहा था, सागर, मुकाबला कहा लाकर, साथ गेंदे, बीस रनों की आवज शक्ता, जब बरदस्त मैच, बरदस्त मैच, थीन चार हजाद से अधीक दर्शक मैच का आनंद लेते वे जैसे जैसे से मैच सुशल मुमेंट में आएगा, वैसे वे से यूटूब के माद्यम से दर्शक को की संक्या और बढ़ती जाएगी, इस वाइट बॉल कॉल अंपार का वाइट का करार वाइट के मदस से रन संग क्या बनिये 53 साथ गेंदे 19 रनों की बिलकुल यहां पर आवश रखता है क्या मैच चल रही है दोनों टीमों के बीच में हार मानने को दोनों भी टीमें तयार नहीं है बड़ा मैच है जो जीतेगा ओबर की समापती और इसी के साथ ओबर नंबर तीसरा हुआ कंप्लीट और टोटल तीन ओबर का खेल समापत होने के बाद रन संक्या बनिये 54 चववन रन स्कूर काट के उपर दो बिकेट के नुकसान पर आने वाली 6 गेंदे और 18 रनों की आवश रखता तीन शेके चाहिए उस्मान यहाँ पर दर्शा तेवे अपने डगाउट में शाटम पूल के कोशिश में था लेकिन ठीक से बले पर नहीं आई तीन में तीन शेके क्लियर करेंगे तो शायद मुकाबला इनके लिए बनेगा वरना जो सपना लेकर उत्री थी श्रेया 11 कोपर टीम अगर वो शेक लाइथे सिद्ध शाहिते सूरज आई थे सामने तीन गिन बास्ते लेकिन आकिरकार सौपी एगें सूरज के हाथों में उस्मान बनाम सूरज यह लड़ाई अब मैदान में आती भी क्या होगा किसका चलबा होगा मैदान में किसका करिश्मा होगा छे गेंदे 18 रनों की बि पूरज तैयार कि पहली गैन में नम पार योगेश्पावार सर का इशारा था वह वाइड बॉल एक अतरिक दुछाल का इशारा उनके लिए देते हुए कि आप ये तीखा वाउंसर जो फिक हाई वह पहला वहन है आपको और यहां पर अतरिक से यहां पर रन संग क्या बंत आतार दूसरी वाइड आती हुए तो अंपार तो नंपार डिसिजन जो भी है डिसिजन दोनों अंपार सल्ला मसलत करें विशाल आवजग जरा डिस्किशन करें देखेंगे जो भी डिसिजन होगा किसके टीम के हीद में जाएगा दोनों भी टीमे के लिए निरनाए के मोड है क्योंकि इतने बड़े लक्ष का पीछाव करते हुए आकास तारे करके विश पोड़क शुरुआत अंपार फैसा रिटन ले रहे हैं यह स्योंकि पापर सर ड तो आइस में गडर बॉल तो बिल्कुल योगिश्पवार सर इशारा जरूरा मारी तरफ करेंगे यह सिस इस डॉट बॉल तो मौका बनेगा चलिए यह अंपार ने फैसला रिटन ले चुगाए तो नीची तोर पर यहां पर डॉट बॉल की समापती नजर आ रही है मैच में आएगा मजा गेंद बाद यहां पर था यार उस बान पड़ल के लिए शाट पिशलान के बाल आउन साइड में हुग गया इस गेंद को एक रन तो जरू मुकंबल स्टाइक की विशाल अपने पास रखना चाहते है एक रन मुकंबल और इसी एक रनों की मदद से टीम की रन संग्या यहाँ पर पहुचती वी टोटल ला 56 चपन रन स्कूर कार्ड की उपर अब जीतने के लिए रनों की जरूरत है मेरे ख्याल से या अंतिम चार गेंदे बच्चे और जीतने के लिए मेरे ख्याल से बिलकुल 16 रनों की यहाँ पर आवश रखता है क्या चार गेंदों में 4-4 के लग पाएंगे यहाँ पर बड़ा काटे की टक कर दोना टीमों के बीच में चलती हुई हार मंजूर नहीं है श्रेह 11 कोपर टीम को लेकिन जीतना जरूर है इस मैदान में स्वरांश 11 इसामबे भंगार बड़ा टीम को विशाल तयार यह गेंद अच्छा है श्वाड भी बढ़िया है चौकों की तलास थी चौका आखिरकर विशाल जीते करने अपने बल्ले से निकाल दिया है मच नीडेट बाउंडरी फ्रॉम दा श्रेह 11 कोपर टीम और इसी चार रनों की मदद से रंसंग के आगे बनती हुई टोटल साट रन दो विकेट के नुकसान के उपर अब रनों और गेंदों के बीच में फासला तीन गेंदे बची है और जीतने के लिए 12 रनों की आवज शक्ता क्या चबबर दस्त मुकाबला दोनों टीमों के बीच में यहाँ पर चलता हुआ दोनों भी टीमें जी जान से यहाँ पर लड़ रही है नेक्स मैच कई में जाये दोस्तों दिल थाम कर वेटी और एक बड़ा मुकाबला आपके सामने होगा गाउदेवी गाउटान विपक्षा मैच केला जाएगा निच्ची तोर पर उल्वे नोड के बीच और उल्वे नोड टीम के कप्तान ने टॉच जीता है तीन गेंदे बारा की दूरी क्या वीजे कंप्लीट कर पाएंगे शाटला जबाब है फेक दिया है मिडविकेट के उपर से सीमारे का पार मैक्सिमम इच्छे अब जीतने के लिए दो गेंदे बची है छे रनों की आवश्च च्छा क्या मैच है कभी बाजी जीतने के लिए छे रनों की आवश्च च्छा अब तलक का स्कूर है मैदान के अंदर 66-66 रन इस समय दो विकेट के नुकसान के उपर और विशाल ने इसी मैदान में ग्रामीन का मुकाबला खेलते हुए टोटल 146 रनों की पारी खेलिए पहले ही दिन में और कमाल का क्रिकेट उनके बल्ले से आज भी इस तालुकाफ में नजर आता हुआ मंजिल पाने के लिए तेज रफ्तार नहीं दोस्त सही रास्ता ही मायने रखता है क्या सूरच वागिलवाड़क के खिलारी ये स्वरांशी सामबे भंगर पारा टीम को बचा पाएंगे या विशाल अपनी बाजी मार पाएंगे दो में चाई एचे टाप एज लगा है लॉंग आफ के वीशेप में गेंजाती भी सीमा रेका पार और इस निरनायक मुकाबले में जीत हासिल की यहां पर श्रेया इलेवन को पर टीम ने हार्दी खार्दी कभी नंदन और हार्ड लग टीम इस सामबे भंगर पड़ा क्या पारी के लिए विशाल जीते करने टोटल साथ गेंदो में तीस रनों की शांदार पारी के लिए और वो बने है इस मैच के हीरो बैन आप दे मैच आकाश तारेकर भी थे लेकिन मैच विनिंग पारी के उपर अगर स्कोरर हमें बताते हैं वे कि यह मैच विनिंग परपा मन सा लेकिन मेरे कहल से यह मैच आवर्ड आकाश तारेकर को कोई देना चाहिए क्योंकि उन्होंने शुरुबात तक आपी 20 पोड़क दी तो आकाश नोड़ाउट दाट आईए मैंनों दो मैज के आपवाड लेने के लिए तो आकाश आईए मैन दो मैज के आवड लेने के लिए आकाश को मैन दो मैज के आवड लेने के लिए आकाश को मैन दो मैज के आवड लेने के लिए आकाश को मैन दो मैज के आवड दिया जाएगा अमारे रश्कुमार जितेकर साहब इनसे गुजारिश करते हैं कि आपके जुब हातों से मैंने दिमेश कहा है अबॉट अकाश के लिए अब तुझे लिए यहाँ पर टॉस जीत कर मेरे ख्याल से पहले बल्यवाजी करना लगबग पसंद कर लिया है उलवे नोड 11 टीम के कप्तान प्रतमेश कोली ने फिचला मुकाबला टासी तर पहले फिल्डी करने का फैसला शाहिद लिया था लेकिन यहाँ पर बल्यवाजी करना उन्होंने फसंद कर लिया है तो शाहिद देखेंगे अब यहाँ पर पहले बल्यवाजी कर बैटिंग की है फिल्डिंग के लिए आमंत्रित किया यहाँ पर गावदेवी गावटान टीम को अब प्रतमेश मात्रे मैंट फूंडे राइद इनकी वापसी मैंच में नजर आती भी बड़ी तगडी स्टार कास्ट है चले चलते पहले सत्रे के लिए सागर पाडिल पारगाव की एक बु सनकते